हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग बिहार स्पेशल के अंतर्गत, बिहार सामान्य ज्ञान के अंतर्गत हम लोग उस क्वेश्चन को डील करेंगे, उन क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे जो हमेशा पूछे जाते हैं और जिनके पूछने का चांस काफ़ी ज़्यादा रहता है। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, और प्रत्येक सेक्शन से हम लोग देखेंगे, इतिहास से देखेंगे, ठीक है, अर्थव्यवस्था से देखेंगे, पॉलिटी से देखेंगे, ठीक है, सभी सेक्शन से देखेंगे, यानी जियोग्राफी से भी देखेंगे और बिहार स्पेशल जो बिहार सामान्य ज्ञान है उससे भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है अब तक का, स्पेशली बिहार के केस में। ठीक है, क्योंकि बिहार स्पेशल से लगभग पंद्रह क्वेश्चन, ठीक है, पंद्रह से बीस क्वेश्चन आता है, जिसमें से अ, अगर करंट बिहार करंट अफेयर को हटा दे तो दस से बारह क्वेश्चन जो होता है वो बिहार सामान्य ज्ञान पर आधारित रहता है। ठीक है, तो इसलिए ये सेशन काफ़ी स्पेशल होने जा रहा है और आप लोग इसे देखिए और काफ़ी अच्छा रिवीजन हो जाएगा आप लोग का। चलिए, जिनका थोड़ा सा कम तैयारी है उनके लिए तो और बूस्टअप की तरह काम करेगा, और जिनका तैयारी हो चुका है उनके लिए रिवीजन की रिवीजन की तरह काम करेगा। ठीक है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल हिस्ट्री को लेके चल रहे हैं क्योंकि बिहार bpsc में हिस्ट्री का रेशियो काफ़ी ज़्यादा है, लगभग पैंतीस से चालीस क्वेश्चन टोटल हिस्ट्री से पूछा जाता है, जिसमें बिहार से लगभग दस से बारह क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, चलिए हम लोग देखते हैं बिहार का इतिहास। फर्स्ट क्वेश्चन है, नव नालंदा बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये जो है पाली अनुसंधान संस्थान के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, नेक्स्ट है, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो खरवार आंदोलन का नेतृत्व ये भागीरथ मांझी ने किया था। ठीक है, और मैंने जो दृष्टि टेस्ट सीरीज दिया था, ठीक है, आप लोगों को, इसका वीडियो मैंने अपने अपलोड कर दिया है मैंने ये अपने यूट्यूब चैनल पर। ठीक है, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो वो आप देख लीजिए। उसमें एक क्वेश्चन था, खरवार आंदोलन का से कब हुआ था वो। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये भागीरथ मांझी जी थे जिन्होंने इसका नेतृत्व किया था। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 18 से 29 अगस्त 1920 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन का बारहवां अधिवेशन कहाँ पर संपन्न हुआ था? तो ये भागलपुर में संपन्न हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो वीर कुंवर सिंह ने किया था। ठीक है, जगदीशपुर से। ठीक है, अगर हम लोग पटना की बात करेंगे तो वहाँ से पीर अली ने किया था।
चलिए नेक्स्ट है हमारा 18 से 29 अगस्त 1920 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन का बारहवां अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये राजेंद्र प्रसाद ने किया था। अभी हम लोग क्या पढ़े कि बारहवां सम्मेलन कहाँ पर हुआ था, पढ़े ना, तो वो भागलपुर में हुआ था। और उसको चेयर कौन किए थे? तो उसको चेयर किए थे राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है हम लोग का 1830 के दशक में पटना नगर निगम किस धार्मिक आंदोलन का केंद्र था? तो आप लोग को पता ही होगा, वहाबी आंदोलन। ठीक है, और ये जो ये जो आंदोलन था ये एक धार्मिक आंदोलन था जो आगे जाके राजनीतिक आंदोलन के रूप में परिवर्तित हो गया। ठीक है, और 1860-61 तक ये आंदोलन चला था। चलिए अठारह ईस्वी की लड़ाई में कहाँ के महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों ने आदमी तथा पैसों से अंग्रेजों की मदद की थी? ठीक है, तो कहाँ के महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों ने किया था? तो ये दरभंगा, डुमराव और हथुआ। ठीक है, आप लोग को ये जानकारी होनी चाहिए कि अठारह सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें शैक्षिक वर्ग लोगों ने आ, क्रांति में साथ नहीं दिया था, वो क्रांति से दूर हो गए थे। ठीक है, और दूरी बनाए रखा था उन्होंने। इसके अलावा बहुत सारे राजा राजा लोग थे, जैसे ग्वालियर का सिंधिया, इंदौर का होलकर वंश, ठीक है, और हमारा भोपाल के राजा महाराजा, ठीक है, और फिर और भी बहुत सारे सिख सरदार थे, ठीक है, पंजाब के, जिंद के, ठीक है। तो ये लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज़ों का साथ दिए थे। तो खासकर ग्वालियर का सिंधिया तो गजब का साथ दिया था। ठीक है, तो इसी कारण से आ, ये भी एक कारण माना जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विफल का। ठीक है, तो बिहार के केस में अभी हम लोग देख रहे हैं तो यहाँ पर कौन से महाराजाओं ने अंग्रेज़ों का साथ दिया था? तो ये दरभंगा के महाराज थे, ये डुमराव के ज़मींदार वगैरह थे और हथुआ के ज़मींदार वगैरह थे। ठीक है, तो ये सब चीज़ हम लोग को जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन कब हुआ था? तो ये हमारा राजगीर यानी राजगृह, ठीक है, और गिरिव्रज, इसको गिरिव्रज भी कहा जाता है। ठीक है, गिरिव्रज इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये पहाड़ियों से घिरा हुआ है और जिस पहाड़ियों से घिरा हुआ है उनमें से किसी पहाड़ी का नाम गिरिव्रज है। ठीक है, और कब ये हुआ था? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा बौद्ध धर्म में दुख के कारणों को क्या कहा गया है? तो दुख के कारणों को कहा गया है प्रतीत्य समुत्पाद। ठीक है, क्या गया? प्रतीत्य समुत्पाद। चलिए नेक्स्ट है कलिंग युद्ध कब हुआ था? तो कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था। कब हुआ था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व।
नेक्स्ट है, कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था? तो हरि सिंह था। अब आप लोग को ये जानकारी होनी चाहिए कि कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था, तो ये नान्यदेव जी थे, ठीक है। और कर्नाट देव का, कर्नाट वंश का एक और शासक था जिसका नाम था नरसिंह देव, ठीक है। चलिए, हरि सिंह को क्या था ना कि गयासुद्दीन तुगलक जब आया ना बिहार में आक्रमण करने, तो हरि सिंह को भागना पड़ा वहाँ से। नेक्स्ट हमारा मौर्य काल में युद्ध पोत एवं व्यापारिक पोत का अध्यक्ष कौन होता था? तो कौन होता था? नवाध्यक्ष। आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मौर्य काल में नवाध्यक्ष से तात्पर्य क्या है? तो नवाध्यक्ष किसको कहते थे? युद्ध पोत एवं व्यापारिक पोत का अध्यक्ष, ठीक है, नवाध्यक्ष। चलिए नेक्स्ट है हम लोग का 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में पुरुष एवं महिला साक्षरता दर कितना है? तो आप लोग को मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ बिहार सामान्य ज्ञान में, जिसमें मैंने बताया था साक्षरता दर के बारे में काफ़ी अच्छे से, ठीक है। तो पुरुषों की जो साक्षरता दर है ये सेवेंटी थ्री दशमलव थ्री नाइन है प्रतिशत है, और महिलाओं की जो साक्षरता दर है ये fifty three point three three प्रतिशत है, ठीक है। और पुरुष की जो साक्षरता दर है seventy three point three nine percent, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा, ये ज़्यादा है महिलाओं से, ठीक है। याद करने का तरीका क्या है, ये सेवेंटी थ्री है, वो फिफ्टी थ्री है, उसके बाद भी उसके दोनों में दशमलव के बाद थ्री है और इसमें भी दशमलव के बाद थ्री है, ठीक है। तो याद करना काफ़ी आसान है, आप सेवेंटी थ्री और फिफ्टी थ्री याद कर लो। नेक्स्ट है, मुजफ्फरपुर में खुदीराम बोस तथा प्रफुल्ल चाकी के द्वारा किंग्स कोर्ट की हत्या का प्रयास कब किया गया था? तो 1908 में किया गया था, ठीक है, लेकिन किंग्स कोर्ट की जगह कोई दूसरा टपक गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा बिहार की यात्रा करने वाला प्रथम विदेशी यात्री कौन था? तो मेगस्थनीज था, ठीक है, मेगस्थनीज आया, मेगस्थनीज आया था बिहार प्रथम विदेशी के रूप में बिहार का यात्रा करने के लिए, ठीक है। और ये किसका राजदूत था? ये सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, जो एक जो एक यूनानी था, यूनानी राजा था। नेक्स्ट हमारा बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन है? तो बिहारी के संपादक है बाबू महेश्वर प्रसाद, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा 27 नवंबर 1940 को बिहार के प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रह सत्याग्रही कौन बने थे? तो ये बने थे श्री कृष्ण सिंह, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप लोग को माइंड में रहना चाहिए। नेक्स्ट है, तिरासी दिन की तपस्या के बाद पार्श्वनाथ को कहाँ पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो जो पार्श्वनाथ जो जैन धर्म से बिलोंग करते हैं, ठीक है, इन्हें ज्ञान की प्राप्ति सम्मेद पर्वत पर हुई थी और ये पार्श्वनाथ वाराणसी से बिलोंग करते हैं, ठीक है।
बख्तियार खिलजी ने बिहार पर एक सफल आक्रमण किया था, ठीक है। तो ये कब किया था? तो हज़ार तेईस ईस्वी में किया था, सॉरी बारह सौ तीन ईस्वी में किया था, ठीक है। और एक सफल आक्रमण की बात की जा रही है बारह सौ तीन तीन ईस्वी में। ऐसे तो अगर नालंदा विश्वविद्यालय को तहस नहस करने की बात की जाए तो ग्यारह सौ संतानवे ईस्वी में वो आया था और तहस नहस किया था, ठीक है। तो शायद मैं भी पॉसिबल ये बारह सौ तीन में मुझे डिफ़ॉल्ट लग रहा है, ठीक है। मगध शब्द का प्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो मगध शब्द का जो प्रथम उल्लेख मिलता है ये अर्थवेद, अर्थवेद में मिलता है। कहाँ मिलता है? अर्थवेद में मिलता है, ठीक है, ठीक है। चलिए, और अगर हम बिहार की बात करेंगे तो बिहार का उल्लेख जो है वो सर्वप्रथम शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, इल्तुतमिश ने बिहार में किसे अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था? तो मलिक जानी को नियुक्त किया था, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। नेक्स्ट हमारा शिशुनाग की मृत्यु के बाद कौन मगध की गद्दी पर विराजमान हुआ था? तो आप लोग को ये जानकारी होनी चाहिए कि शिशुनाग की मृत्यु के बाद कालाशोक जो था वो मगध की गद्दी पर विराजमान हुआ था और कालाशोक के नेतृत्व में ही वैशाली में, ठीक है, वैशाली में बौद्ध की तृतीय संगति हुई थी कालाशोक के नेतृत्व में, ठीक है। चलिए कालाशोक के शासन में ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ पर थी? तो वैशाली के लिच्छवी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था लिच्छवी में थी, ठीक है। तो ये याद रखना चाहिए, वैशाली का लिच्छवी। नेक्स्ट है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है। इनका कार्यकाल जो था ये हमारा अठारह सौ छप्पन से लेके अठारह सौ बासठ तक था, ठीक है। किस अधिनियम के द्वारा बंगाल और बिहार में, किस अधिनियम के द्वारा बंगाल और बिहार में भूमि पर काश्तकारों का अधिकार दिया गया था? तो किस अधिनियम के द्वारा? बंगाल काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ पचासी, ठीक है। और ये अठारह सौ पचासी जो है इसी साल इंडियन नेशनल कांग्रेस की यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। कहाँ पर? बम्बई में, ठीक है। और पहला अधिवेशन भी अठारह सौ पचासी में हुआ था और उनतीस दिसंबर अठारह सौ पचासी को ये इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। तो अगर डेट कहीं पर आ रहा है तो हम लोग को दूसरे पार्ट से भी जोड़ कर देखना चाहिए, इस प्रकार हमारा रिवीजन स्ट्रांग हो जाता है, ठीक है।
चलिए, एक प्रांत के रूप में बिहार को बंगाल से कब अलग किया गया था? तो आप लोगों को पता होगा कि बिहार को उड़ीसा सहित 1 अप्रैल 1912 को अलग किया गया था, ठीक है। और जब ये अलग किया गया तो उस टाइम ये महसूस किया गया कि बिहार के लिए, बिहार प्रांत के लिए, ठीक है, एक लेफ्टिनेंट गवर्नर का पद होना चाहिए। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर का पद बनाया गया और पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर जो बना 1912 में वो चार्ल्स स्टुअर्ट वैली था, ठीक है। तो ये भी आप लोग को पॉइंट याद रखना चाहिए। चलिए, धर्मपाल के बोधगया से प्राप्त धर्म धर्म धर्मपाल के बोधगया से प्राप्त पास आना अभिलेख में किस व्यक्ति का उल्लेख है जिसने बोधगया में एक शिव मंदिर का निर्माण करवाया था? तो वो है केशव, ठीक है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, आप लोग इसको हाइड करो। नेक्स्ट हमारा अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ के मध्य मुंडा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो मुंडा आंदोलन का नेतृत्व बिरसा मुंडा ने किया था, ठीक है। 1916 ईस्वी के लखनऊ के कांग्रेस में बिहार के प्रतिनिधि के रूप में कौन सम्मिलित हुए थे? तो आप लोगों को पता है कि 1916 में लखनऊ में एक काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट अधिवेशन हुआ था, ठीक है। और इसी अधिवेशन में गरम दल और नरम दल के बीच में समझौता हुआ था, दोनों मिल गए थे फिर से। और इसके अलावा लखनऊ समझौता यानी लखनऊ पैक्ट यानी मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में एक समझौता हुआ था, ठीक है। तो बिहार के प्रतिनिधि कौन था? तो राजकुमार शुक्ल था और ब्रज ब्रज किशोर प्रसाद थे। और इसी टाइम राजकुमार शुक्ल ने महात्मा गांधी जी को चंपारण के किसानों जो तीन कठिया पद्धति था पद्धति था उसके बारे में जानकारी दी और बोला कि चलिए वहाँ पर और जाके वहाँ का समस्या को देखिए, समझिए और उसको सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो दो जन गए थे लखनऊ, कौन-कौन गए थे? राजकुमार शुक्ल एवं ब्रज किशोर प्रसाद। नेक्स्ट है हमारा 1921 में गांधी जी ने पटना में किस कॉलेज की स्थापना की थी? तो 1921 में गांधी जी ने पटना में बिहार विद्यापीठ की स्थापना की थी। ऐसा भी कहा जा सकता है कि जिस प्रकार काशी विद्यापीठ और गुजरात विद्यापीठ का स्थापना हुआ, तो बिहार विद्यापीठ का स्थापना कब हुआ? तो 1921 में हुआ। किसके द्वारा हुआ? तो गांधी जी के द्वारा हुआ। कहाँ पर हुआ? पटना में हुआ, ठीक है। चलिए, बिहार में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कब प्रारंभ हुआ? तो अभी आप लोगों को पता होना चाहिए कि 12 जून अठारह सौ सत्तावन को ये प्रारंभ हुआ, ठीक है। ओवरऑल पूरे इंडिया में स्टार्ट कब हुआ था? तो ये 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से स्टार्ट हुआ था और फिर 12 मई अठारह सौ सत्तावन को ये दिल्ली पहुंचा। उसके बाद 30 मई को कानपुर और लखनऊ से स्टार्ट हुआ, ठीक है। उसके बाद सॉरी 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 30 मई को, ठीक है, ये लखनऊ और झांसी से स्टार्ट हुआ, ठीक है। और 5 जून को ये कानपुर से स्टार्ट हुआ और 12 जून को ये बिहार पहुंचा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट हमारा, बिहार में बड़े पैमाने पर उत्खनन कार्य करने वाला तथा कई प्राचीन स्थलों की खोज करने वाला पुरातत्व व्यक्ति कौन था? तो ये अलेक्जेंडर कनिंघम थे। ठीक है, बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब और कहाँ आयोजित किया गया? तो बिहार में जो प्रथम अधिवेशन हुआ था वो 1912 में हुआ था और ये पटना के बांकीपुर में हुआ था। चलिए, ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय ने फारसी शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? तो ये पटना से प्राप्त की थी। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को याद रखना चाहिए। और राजा राम मोहन राय ने कौन से समाज की स्थापना की थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, पाली शोध संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो पाली शोध संस्थान जो है ये नालंदा महाविहार में अवस्थित है। कहाँ पर है? नालंदा महाविहार। अभी अभी हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड था। ठीक है, तो दोबारा हम लोग का रिवीजन भी हो गया एक तरफ से। नेक्स्ट हमारा, बिहार में किस स्थान से नवपाषाणकालीन अस्थि उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो ये चिरांद से हुआ है। ठीक है, आप लोग कमेंट करके ये बताओ कि चिरांद किस जिले में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा, बिहार शरीफ का प्राचीन नाम क्या था? तो ओदंतपुरी। क्या नाम था? ओदंतपुरी। ठीक है, और इसे भी नष्ट कर दिया था हमारे महान, क्या बोलते हैं उसको, अलाउद्दीन खिलजी ने, सॉरी बख्तियार खिलजी ने नष्ट कर दिया था। ठीक है, जब वो ग्यारह सौ संतानवे में आया था बिहार और मलिक जानी को हेड बना के चला गया था वापस। नेक्स्ट हमारा प्रसिद्ध गुप्तेश्वर शिव मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो गुप्तेश्वर शिव मंदिर जो है ये कैमूर की पहाड़ी पर अवस्थित है और कैमूर की पहाड़ी से ही डोलोमाइट का उत्खनन होता है जो एक खनिज पदार्थ है। ठीक है, और कैमूर की पहाड़ी किस जिले में है? तो कैमूर जिले में। कैमूर को और किस नाम से जान, जानते हैं? तो भभुआ के नाम से जानते हैं। ठीक है, प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय की जानकारी किस विदेश यात्री के विवरण से प्राप्त होती है? तो प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय की जानकारी जो है ये हैनसांग और फाह्यान से होती है। मेरे, मेरे हिसाब से यहाँ पर केवल हैनसांग होगा, क्योंकि फाह्यान तो चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम आया था और उस टाइम, उस टाइम नालंदा विश्वविद्यालय तो अस्तित्व में आया ही नहीं था, क्योंकि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त ने की थी। ठीक है, तो मेरे ख्याल से हैनसांग होगा केवल, फाह्यान नहीं होगा।
नेक्स्ट है हमारा 1922 ईस्वी में चितरंजन दास की अध्यक्षता में कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन बिहार के किस शहर में किया गया? तो गया में किया गया। कब? 1922 में। और उन्नीस सौ, 1912 में कब किया गया था? तो 1912 में किया गया था बांकीपुर पटना में। ठीक है, पहला अधिवेशन था 1912 में जो बांकीपुर पटना में किया गया था। लेकिन जो 1922 में किया गया था वो गया में किया गया था। और ओवरऑल वो ओवरऑल वो कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था? तो सैंतीसवां अधिवेशन था। ठीक है, और इसको लीड कौन किए थे? तो चितरंजन दास जी किए थे। ये एक महान वकील थे। 1934 में पटना की अंजुमन इस्लामिया हॉल में औपचारिक रूप से किस पार्टी का गठन की घोषणा की गई थी? तो भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी। किस पार्टी? भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी का, 1934 में, याद रखना। चलिए नेक्स्ट हमारा, पटना विश्वविद्यालय का प्रथम गैर सरकारी वाइस चांसलर किसे नियुक्त किया गया था? तो ये सच्चिदानंद सिन्हा थे। और ये सच्चिदानंद सिन्हा जी बहुत सारे पोस्ट को संभाल चुके हैं। इसके अलावा 9 दिसंबर 1946 को जब भारतीय संविधान सभा का पहला बैठक हुआ था तो सच्चिदानंद सिन्हा जी को ही क्या बोलते हैं, अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। इसके अलावा ठीक है, बिहार को उड़ीसा सहित बंगाल से अलग करने का जो रोल जाता है वो इन्हीं को जाता है। इन्होंने ही पहले बिहार के पृथक की मांग की थी। ठीक है, तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी है। नेक्स्ट है हमारा 1940 में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था? तो ये रामगढ़ झारखंड में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा भारत छोड़ो आंदोलन के समय राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में रखा गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 में स्टार्ट हुआ था। ठीक है, और राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार करके किस जेल में रखा था? तो बांकीपुर जेल में रखा था। और आप लोगों को पता ही है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो बिहार में पहला अधिवेशन 1912 में बांकीपुर पटना में हुआ था, जो अभी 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 हम लोग देखे भी थे। 11 अगस्त को सचिवालय गोलीकांड कहाँ पर घटित हुआ? तो पटना में हुआ। ठीक है, इसमें का 5 से 7 लोग की मृत्यु भी हुई है। डेट याद रखना 11 अगस्त को। ठीक है, 11 अगस्त 1942 को सचिवालय गोलीकांड कहाँ पर हुआ? तो पटना में हुआ। अंतरिम सरकार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस विभाग के थे? तो शुरू से ही अगर आप लोगों को याद नहीं हो रहा है ना कि डॉक्टर राजेंद्र, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस विभाग से थे, तो आप लोगों को पता है समस्तीपुर में एक कृषि विश्वविद्यालय है, इन्हीं के नाम पर है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय पूसा। ठीक है, तो राजेंद्र प्रसाद का किस नाम से जुड़ा हुआ है? कृषि से जुड़ा हुआ है, कृषि से। इसलिए ये किस विभाग के मंत्री थे? तो खाद्य एवं कृषि से थे, ठीक है। तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक है। और इनको उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न से विभूषित किया गया। बिहार के प्रथम व्यक्ति थे जिन्हें भारत रत्न मिला था उन्नीस सौ बासठ में। चलिए, ठीक है। और 11 दिसंबर 1946 को जब भारतीय संविधान सभा का दूसरा बैठक हुआ तो इन्हें अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा बौद्ध कला से संबंधित कांस्य प्रतिमाओं का निर्माण किस युग का विशेषता है? तो ये पाल युग का विशेषता है। 1905 में बंगाल विभाजन के पश्चात किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी? तो ये स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। और कब हुई थी? 1920 से 22 तक चला था ये स्वदेशी आंदोलन। Sorry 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 mistake हो गया, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन के जस्ट तुरंत बाद चला था, ठीक है। और ये 1905 में ही चला था। और स्वदेशी आंदोलन का तत्कालिक तत्कालीन कारण भी यही था, बंगाल विभाजन ही था, ठीक है। और स्वदेशी आंदोलन का को दूसरे नाम से भी जानते हैं, जिसको बंग भंग आंदोलन भी बोलते हैं, ठीक है। तो बाई मिस्टेक गलती हो गया, माफ़ कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मगध साम्राज्य का सब मगध साम्राज्य का सबसे छोटा राज्य कौन सा था? तो मगध साम्राज्य का सबसे छोटा राज्य कलिंग था। कौन था? कलिंग। नेक्स्ट है, बांकीपुर पटना में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो अभी अभी हम लोग पढ़े हैं कि बांकीपुर पटना में बिहार में पहला अधिवेशन जो कांग्रेस का हुआ था वो बांकीपुर पटना में हुआ था। कब हुआ था? तो 1912 में हुआ था। तो उस टाइम तो हम लोग अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी वो तो नहीं देखे थे। देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन है, तो किसने की थी? मघोलकर ने की थी। किसने की थी? मघोलकर, ठीक है। नेक्स्ट हमारा बख्तियार खिलजी ने बिहार और बंगाल के क्षेत्रों को जीतकर कहाँ पर अपनी राजधानी स्थापित की थी? तो लखनौती में। कहाँ पर? लखनौती में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा 1928 में हिंदुस्तान हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक में बिहार से कौन गया था? तो बिहार से गए थे फणींद्रनाथ घोष। कौन गए थे? फणींद्रनाथ घोष। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग नोट कर लेना, ठीक है। देखो जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है, जो मुझे लगता है, मैं वो आपको रिकमेंड कर देता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कौटिल्य के अर्थशास्त्र में उच्च स्तर के अधिकारियों को क्या कहा जाता है? तो तीर्थ कहा जाता है। कोई एज्यूम भी नहीं कर सकता है कि उच्च स्तर के अधिकारियों को तीर्थ कहा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तो तुक्का भी नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़, ये सब जो छोटा छोटा पॉइंट है ये आप लोग को याद रखना चाहिए, ठीक है। तो कौटिल्य कौटिल्य के अर्थशास्त्र में उच्च स्तर के अधिकारियों को तीर्थ कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा कलंक की राजतरंगिणी के अनुसार अशोक बौद्ध धर्म ग्रहण करने से पूर्व किस धर्म का अनुयायी था? तो ये शैव का अनुयायी था अशोक, ठीक है। और बाद में कौन सा धर्म ग्रहण कर लिया? बौद्ध, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सर्वप्रथम बिहार पर विजय पाने वाला मुस्लिम शासक कौन था? तो ये थे हमारे मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी, ठीक है। और ये विजय प्राप्त करने के बाद यहाँ पर तहस नहस करने के बाद मलिक जानी को हेड बनाकर चले गए वापस, ठीक है, बख्तियार खिलजी। नेक्स्ट है हमारा बिहार प्रदेश बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी द्वारा गठित तिलक स्वराज कोष समिति के संयोजक कौन बनाए गए थे? तो श्री कृष्ण बाबू बनाए गए थे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन कब किया गया था? तो मार्च उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था। आप लोग मंथ को याद करो, उन्नीस सौ उनतीस सब याद कर लेते हैं, लेकिन मंथ में कंफ्यूज कर जाएंगे वहाँ पर जाके। वहाँ पर फरवरी और मार्च और अप्रैल दे दिया ना तो कंफ्यूज कर जाओगे, तो मार्च याद कर लो, ठीक है, मार्च उन्नीस सौ उनतीस। नेक्स्ट हमारा बिहार राष्ट्रभाषा परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ पचास में हुई थी। नेक्स्ट है द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके काल में हुआ था? तो कालाशोक के काल में हुआ था। सॉरी, ये तो सही है कि कालाशोक के काल में हुआ था द्वितीय बौद्ध संगति, और तृतीय तृतीय बौद्ध संगति पाटलिपुत्र अशोक के काल में हुआ था, ठीक है। मैंने इससे पहले शायद किसी किसी लाइन में बोल दिया है कि तृतीय बौद्ध संगति कालाशोक के काल में हुआ था, तो वहाँ मेरा मिस्टेक हो गया है, ठीक है, I hope माफ़ कीजिएगा। लेकिन यहाँ पर यह सही है कि द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किसके काल में हुआ था? तो कालाशोक के काल में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारा बिहार एवं उड़ीसा नाम से दो पृथक राज्य कब बनाए गए थे? तो एक अप्रैल उन्नीस सौ बनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार क्षेत्र के प्रशासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए किस पद का सृजन किया गया है? तो नायाब नाजीब का, नायाब नाजीब पद का सृजन किया गया था। नेक्स्ट है बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन कब किया गया? तो मार्च उन्नीस सौ उनतीस को, ये तो रिपीट हो गया है। प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? तो चंपारण से बिलोंग करती है प्रभावती देवी। मगध का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में हुआ है? तो ऋग्वेद में हुआ है। बिहार का पहला नायाब नाजिम कौन था? तो अलीवर्दी खान था। बोधगया में पुरातात्विक संग्रहालय की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ छप्पन में। और बिहार स्थापना दिवस अथवा बिहार दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो 22 मार्च को। और इस साल 2020 में कौन सा दिवस हो गया? 108वां दिवस हो गया बिहार दिवस, ठीक है। तो I hope आप लोग को अच्छा लगा हो, ठीक है। आ, बस आ, मेरे ख्याल से दो जगह मिस्टेक हो गया था जो मैंने सुधार लिया है, ठीक है।
हो जाता है मिस्टेक, हूँ तो मैं मनुष्य ही, ठीक है। तो I hope मेरे मिस्टेक को, मेरे मिस्टेक को आप इग्नोर कीजिएगा, और चूँकि मैंने वो मिस्टेक, चूँकि मैंने वो मिस्टेक को सुधार लिया है, ठीक है। I hope by the way आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी, मैं ये आशा करता हूँ, ठीक है। अच्छे से तैयारी कीजिए, काफ़ी कम समय है, और मैं ज़्यादा से ज़्यादा ये जो वन लाइनर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, मैं लाऊंगा ताकि आप लोग काफ़ी बेनिफिटेड हो सको, ठीक है। तो thanks, good night.